हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel study point with Nigam sir पर। जी हाँ, देखो बेटा, पार्ट नंबर ये दो सौ सड़सठ है और इस वीडियो में हम लोग जानेंगे सामाजिक परिवर्तन का रेखीय सिद्धांत, ठीक है ना। हाँ, यानी कि वीडियो के बारे में सामाजिक परिवर्तन टॉपिक पढ़ेंगे। टॉपिक नंबर बेटा ये छः है। वीडियो जो है वो बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त है, हर छोटी सी छोटी चीज़ मैंने वीडियो में ली है। थ्योरी की क्लास है, बहुत यूनिक सी क्लास है। केवल इतना कहेंगे बेटा, वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा और जो आपको मेन पॉइंट्स लगते हैं उनके नोट्स जरूर बनाइएगा, क्योंकि यहाँ पर देखिए बहुत ही प्यारा सा है, बिल्कुल बहुत ही गजब का है। तो चलिए जानते हैं, बिल्कुल देरी ना करते हुए। लिखा है सामाजिक परिवर्तन के रेखीय सिद्धांतकारों में, देखो रेखीय सिद्धांतकारों में बेटा कौन है, एक आपके अगस्त काम्टे हैं, कार्ल मार्क्स हैं, वेबलन हैं, स्पेंसर हैं और कौन है बोलो, हॉबहाउस, है ना, का योगदान जो है बहुत महत्वपूर्ण रहा है। तो ये ध्यान रखेंगे पॉइंट्स। सामाजिक परिवर्तन के रेखीय सिद्धांतकारों में किसका, Auguste Comte, Karl Marx, Veblen, Spencer और हॉबहाउस, है ना। इनका जो योगदान है बेटा वो बहुत ही ज्यादा क्या रहा है बोलो, महत्वपूर्ण रहा है। आगे देखिए, मार्क्स और वेबलन के सिद्धांत रेखी के साथ साथ प्राविधिक सिद्धांत भी कहे जाते हैं। बस क्वेश्चन देखो बेटा बन गया यहीं से, है ना। तो ये रेखी सिद्धांत के साथ प्राविधिक सिद्धांत भी कहा जाता है, क्योंकि इन दोनों विद्वानों ने उत्पादन की प्रविधियों अथवा प्रौद्योगिकी में होने वाले परिवर्तन के आधार पर ही सामाजिक परिवर्तन के विभिन्न स्तरों को स्पष्ट किया है। आगे देखते हैं इसके बाद, देखिए बहुत ही बहुत ही जबरदस्त है। अगस्त काम्टे का विचार है कि मनुष्य का बौद्धिक विकास सामाजिक परिवर्तन का प्रमुख कारण है, ठीक है ना। हाँ, यह बौद्धिक विकास तीन निश्चित स्तरों के द्वारा होता है, ठीक है। किसके द्वारा बेटा, एक आपका है धार्मिक स्तर, एक आपका है तात्विक स्तर और तीसरा आपका वैज्ञानिक कह लो या फिर कह लो प्रत्यक्ष स्तर। याद रखना, हाँ, ये तीन बेटा स्तर हैं। विचार किसका है, अगस्त काम्टे का है जी। यहां से बेटा इसी प्रकार देखो क्वेश्चंस बन के आएंगे और सिलेक्शन लेना है बेटा तो इन चीजों को बहुत ही ध्यान से अपने माइंड में बैठाना पड़ेगा, चीजों को अच्छे से रिवाइज करना पड़ेगा और सिलेक्शन तो बेटा लेना ही है, है ना। तो यहां पर देखिएगा आगे, स्पेंसर ने सामाजिक परिवर्तन में जैविकी कारकों के महत्व को स्पष्ट करने के लिए प्राकृतिक प्रवरण के सिद्धांत का प्रतिपादन किया।
प्राकृतिक प्रवरण के नियम के अनुसार प्रकृति योग्य प्राणियों को जीवित रहने के लिए छोड़ देती है। यानी कि बेटा देखो, जो ये प्राकृतिक प्रवरण का नियम है ना, इसके अनुसार क्या है, जो प्रकृति है योग्य प्राणियों को जीवित रहने के लिए बेटा ये छोड़ देती है तथा निर्बल प्राणियों का जो है वो विलय कर लेती है। प्राकृतिक प्रवरण की यह प्रक्रिया प्रत्येक समाज में स्वतः यानी कि अपने आप से बेटा क्रियाशील रहती है। अस्तित्व को बनाए रखने के लिए संघर्ष में केवल वही व्यक्ति जीवित रह पाते हैं जो अधिक शक्तिशाली और कुशल होते हैं। ठीक है, हाँ, जो अधिक शक्तिशाली और बेटा क्या होते हैं, कुशल होते हैं। अब यहां पर देखिएगा, लिखा है संस्कृति का प्रचार सिद्धांत। रैखिक परिवर्तन से संबंधित इन सिद्धांतकारों के मतानुसार सामाजिक विकास के विभिन्न स्तरों में एक विशेष समूह का दूसरे समूह पर सांस्कृतिक प्रभुत्व देखने को मिलता है। जो अपनी संस्कृति अधिक विकसित कर लेता है वह अन्य समूहों, हाँ, कार्य पद्धतियों तथा सामाजिक संगठनों को निश्चयात्मक रूप से प्रभावित करता है, जैसे सुमेर, सिंधु तथा वैदिक बेटा जो ये सिद्धा सभ्यताएं रही हैं। आगे इसके बाद वो बड़ा इंपॉर्टेंट है, लिखा है कार्ल मार्क्स ने उत्पादन की प्रविधियों के आधार पर सामाजिक परिवर्तन को एक रेखीय क्रम में स्पष्ट किया है। किसने बोलो? कार्ल मार्क्स ने। तो बेटा ये सारे के सारे पॉइंट जो हैं बिल्कुल आपको बहुत अच्छे से ध्यान रखेंगे, याद रखना है। चलिए बिल्कुल अगले पेज पर चलते हैं। तो यहाँ पर देखिएगा, हाँ बिल्कुल बहुत ही बेटा है महत्वपूर्ण चीज। और देखो यहाँ पे हर एक चीज जो है बिल्कुल मैंने स्टेप बाय स्टेप टाइप करके है ना आपके सामने बेटा मैं लेकर आया हूँ, क्योंकि इससे देखो बेटा ये है कि ये वीडियो 10 से 15 मिनट में आपका बन जाता है और आप इसको अच्छे से समझ भी सकते हैं। और इसी चीज़ को बेटा अगर मैं स्टेप बाय स्टेप लिखूंगा तो आप मान के चलो बेटा घंटों जो है इसमें लगेंगे, हाँ घंटों लगेंगे। तो चीज़ें हैं आपके लिए, बस इतना मैं बोलूँगा, आप ध्यान से बेटा इसे पढ़ना। और हर एक पॉइंट लिखा है कार्ल मार्क्स के मतानुसार सामाजिक परिवर्तन प्रौद्योगिकी एवं आर्थिक कारकों से जनित है। किसके अनुसार बेटा? हाँ देखो कार्ल मार्क्स के अनुसार बेटा सामाजिक जो परिवर्तन है ना प्रौद्योगिकी एवं आर्थिक कारकों से जन्मा है, जनित है। मार्क्स के सिद्धांत को आर्थिक निर्धारणवाद या सामाजिक परिवर्तन का प्रौद्योगिकी का सिद्धांत या वर्ग सिंहा, वर्ग संघर्ष का सिद्धांत कहते हैं। तो देखो निर्धारणवाद का सिद्धांत किसका? मार्क्स का। सामाजिक परिवर्तन का प्रौद्योगिकी सिद्धांत किसका? मार्क्स का। वर्ग संघर्ष का सिद्धांत किसका? मार्क्स का। तो बड़ा ऐसे क्वेश्चन पूछ लिए जाएंगे, है ना। बिल्कुल। मार्क्स का विचार है कि मनुष्य की आवश्यकताओं को पूरा करने का आधार उत्पादन और क्या है बोलो? प्रौद्योगिकी है। जब कभी भी उत्पादन की प्रविधियों में परिवर्तन होता है, ठीक है ना, तो हमारे आर्थिक संबंधों में भी परिवर्तन हो जाता है। यह एक नई आर्थिक संरचना होती है तथा इसी की नींव पर, ठीक है ना, हाँ, इसी की बेटा नींव पर सामाजिक, वैधानिक तथा राजनीतिक संरचना का निर्माण होता है। इस प्रकार सामाजिक परिवर्तन का आधारभूत कारण प्रौद्योगिकी में होने वाला परिवर्तन है। अब बेटा इसके निम्न स्तर हैं, बहुत सारे स्तर हैं। तो देखो, उत्पादन के तरीकों में परिवर्तन एक स्तर हुआ, उत्पादन की शक्तियों में परिवर्तन, आर्थिक संबंधों में परिवर्तन, और बेटा क्या है बोलो, इसके अलावा एक आपका हो गया सामाजिक परिवर्तन। ठीक है, तो सारे के सारे समझ गए होंगे। अब इसके बाद आगे देखिएगा, दो लिखा है, कार्ल मार्क्स का सिद्धांत वर्तमान समय में सर्वाधिक महत्वपूर्ण एवं क्रांतिकारी सिद्धांत माना जाता है। देखो सबसे ज्यादा बेटा महत्वपूर्ण और क्रांतिकारी सिद्धांत, तो क्रांतिकारी सिद्धांत बेटा किसका? कार्ल मार्क्स का, है ना। हाँ बिल्कुल। इन्होंने इतिहास की भौतिक व्याख्या की और बताया कि मानव इतिहास में अब तक जो परिवर्तन हुए हैं वे उत्पादन प्रणाली में परिवर्तन के कारण ही हुए हैं। यह भी ध्यान रखना, बढ़िया है, बढ़िया है, बिल्कुल बढ़िया है। कार्ल मार्क्स के विचार में इतिहास के प्रत्येक युग में दो वर्ग पूंजीपति तथा श्रमिक रहे हैं। मानव समाज के दो वर्गों के संघर्ष का इतिहास है, ठीक है ना। हाँ, मानव समाज जो है ना, दो वर्गों के संघर्ष का क्या है बोलो, इतिहास है, इसको ध्यान रखना। हाँ, ये वाला बेटा पॉइंट जो है ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण है और ओवरऑल आपको संपूर्ण जो थ्योरी है वो आपको याद रखनी है, ये समझिएगा बिल्कुल। संपूर्ण का मतलब संपूर्ण, हाँ, कुछ भी मिस नहीं करेंगे। चलिए अब यहां पर देखिएगा, हाँ अब यहां पर ध्यान से देखना बेटा, लिखा है वेबलन। वेबलन का विचार है कि सामाजिक परिवर्तन के लिए प्रौद्योगिकी दशाएं उत्तरदायी हैं। इनका सिद्धांत प्रौद्योगिकी निर्णयवाद, प्रौद्योगिकी निश्चयवादी कहलाता है। किसका है बेटा? वेबलन का, है ना, बिल्कुल। हाँ, इसे क्या बोलते हैं? प्रौद्योगिकी निर्णयवाद या प्रौद्योगिकी निश्चयवादी। वेबलन का विचार है कि मानव अपनी आदतों द्वारा नियंत्रित होता है। आदतों का निर्माण भौतिक पर्यावरण एवं प्रौद्योगिकी के अनुसार होता है। आदतें ही सामाजिक संस्थाओं का निर्माण करती हैं एवं सामाजिक संस्थाएं सामाजिक ढांचे का। अब आगे देखना, अतः यहां से बेटा देखेंगे, अतः जब प्रौद्योगिकी एवं भौतिक वातावरण में परिवर्तन होता है तो मानव की आदतों, संस्थाओं एवं सामाजिक ढांचे में भी परिवर्तन आता है। वेबलन, अब यहां पर हाँ आगे बढ़ेंगे और ध्यान से बिल्कुल देखेंगे। देखो बेटा लिखा है वेबलन के सामाजिक परिवर्तन के निम्नांकित क्रम का प्रकार। तो प्रकार क्या है बेटा? एक, कार्य करने की मूल प्रवृत्ति जो व्यक्ति में विद्यमान है। दूसरा क्या है? नई प्रविधियों का आविष्कार जो उपयुक्त मूल प्रवृत्ति का बेटा क्या है बोलो, परिणाम है। ठीक है, चलिए अगले पेज पर चलेंगे और बेटा बहुत ध्यान से देखो, हाँ जो भी है बिल्कुल, क्योंकि जानकारी बेटा बहुत महत्वपूर्ण है। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक जरूर करेंगे। साथ ही एमसीक्यू की बेटा जो क्लास होती है वो नौ बजे होती है शाम को। लिखा है भौतिक पर्यावरण में परिवर्तन जिसका कारण नई प्रविधियों का उपयोग है, आदतों और विचारों में परिवर्तन है, है ना, बिल्कुल। सामाजिक ढांचे में परिवर्तन जिसे हम सामाजिक परिवर्तन कहते हैं। वेबलन का बेटा कथन क्या है, देखो ये बहुत बढ़िया है। वेबलन का कथन है कि मनुष्य जैसा कार्य करता है वैसा ही बन जाता है, वह उसी प्रकार का सोचता और अनुभव करता है। बेटा किसका कथन, एग्जाम में आ जाएगा आराम से। मनुष्य जैसा कार्य करता है वैसा ही बन जाता है, वह उसी प्रकार का सोचता है और अनुभव करता है। ये कथन किसका है? तो बेटा आपको बताना पड़ेगा, ये कथन जो है वो वेबलन का है, ठीक है ना। हाँ ये बता बेटा कब पाओगे, जब आप इस थ्योरी की क्लास को बहुत अच्छे से है ना रीड करोगे, स्टडी करोगे, ठीक है ना। हाँ इसके लिए बेटा बहुत जरूरी होता है कि वीडियो देखने के साथ हर एक स्टेप बाय स्टेप पॉइंट को समझा जाए, ध्यान से इसको सुनो। लिखा है वेबलन ने प्रौद्योगिक कारकों अथवा नई प्रविधियों के उपयोग को ही सामाजिक परिवर्तन का मौलिक स्रोत माना है। इस संबंध में मैकाइवर का कहना है कि कुल मिलाकर वेबलन को एक प्रौद्योगिकी निश्चयवादी माना जा सकता है, ठीक है ना। हाँ बिल्कुल, इस किसका कहना है बोलो तो इस संबंध में बेटा मैकाइवर का कहना है कि कुल मिलाकर क्या वेबलन को जो है एक प्रौद्योगिकी निश्चयवादी माना जा सकता है। तो यहाँ पर देखिएगा एक छोटा सा वीडियो था, और छोटा सा तो वीडियो भले कह लो, लेकिन वीडियो बेटा बहुत ही ज़बरदस्त है। हाँ तो इतना मैं बोलूँगा बेटा, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को क्या करेंगे बोलो, लाइक करेंगे, अपने फ्रेंड्स में शेयर भी करेंगे, और कोशिश करेंगे एवरीडे आपको बेटा मॉर्निंग में एक थ्योरी की क्लास जरूर मिलेगी, इसके अलावा भी होगा तो हाँ। साथ ही जो भी आपके टॉपिक थ्योरी के बेटा बचे हैं जल्द से जल्द पूरा करने की कोशिश करेंगे, जल्द से जल्द बेटा पूरा कर देंगे, ठीक है ना। हाँ फिर मैं बोलूँगा वीडियो बेटा बहुत प्यारा था, और बिल्कुल अगर आपको प्यारा लगा तो बेटा लाइक जरूर कीजिएगा।